पूल चाही कितनी ही उची टहनी पर जाकर खिला हो पर वो खिलता तब ही है जब वो जमीन से जुड़ा होता है जो जमीन यानि मालिक से जुड़ा रहता है वो हमेशा सुखी रहता है मालिक से ही हम है हम से मालिक नहीं ये हमेशा याद रखना यदि सुखी रहना है तो मालिक की अराध ना करो उनकी उपास ना करो और सेवा करो सेवा में ही अपने को लगाई रखो फिर देखना कैसे मालिक तुम्हारी चाओं को पूर्ण कर देता है फिर चाहे वो तुम्हारी किस्मत में हो या ना हो तुम्हें मिल ही जाएगा